Welcome to the YouTube channel of Magnetic Science Institute. अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जाइए सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए for our notifications for the latest videos. तो आज के जो हमारा टॉपिक है वीडियो का, that is control and coordination, tenth standard, right. तो सबसे पहले टॉपिक का मतलब समझते हैं क्या होता है। कंट्रोल यानी खुद के बॉडी के ऊपर एक मास्टरी होना, right, to master your own body, to have control. And coordination means chemical या फिर इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस या फिर सिग्नल्स के द्वारा एक दूसरे ऑर्गन, मतलब एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन के बीच में coordination बैठना, right. So control and coordination results into the movement and other body responses. So the living organisms, ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात यह है कि control and coordination living organisms में ही होगा, क्योंकि जिसमें लाइफ ही नहीं है वो control and coordination कर भी नहीं सकता, राइट। लिविंग ऑर्गेनिज्म रिस्पॉन्स करते हैं to various types of stimuli like heat, light, cold, touch, pressure etcetera. Stimuli मतलब सराउंडिंग एनवायरनमेंट में जो भी चेंज आता है, जो अपने बॉडी को कंपेल कर दे रिस्पॉन्स करने के लिए, that is called stimuli. Heat यानी गर्मी, लाइट, फोटो रिसेप्टर्स होते हैं प्लांट के बॉडी के ऊपर, right. Cold, touch, pressure etcetera. Cold ठंडी, टच जैसे टच मी नॉट प्लांट को अगर आप टच कर दो तो सिकुड़ जाता है, right. And plants and animals both respond to stimuli but in different manner. Plants animals दोनों लिविंग ऑर्गेनिज्म है, दोनों रिस्पॉन्ड करेंगे अलग अलग तरीके से। Control and coordination in animals देखेंगे इस वीडियो में mostly. So it is brought in all animals with the help of two main system, nervous system and endocrine system. ये दोनों सिस्टम को देखेंगे डिटेल में, राइट। पहले देखते हैं नर्वस सिस्टम को। तो नर्वस सिस्टम बना किसका होता है? नर्व सेल्स और नर्वस टिश्यूज़ का। नर्व सेल्स को neuron भी बोलते हैं। अब इसके फंक्शंस के वजह से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। To receive the information from environment, यानी पहले वो एनवायरनमेंट में से अपना इन्फॉर्मेशन लेगा, रिसीव करेगा रिसेप्टर्स के द्वारा। ओके, बॉडी के ऊपर रिसेप्टर्स होते हैं। To receive the information from various body parts. अब क्योंकि उसने रिसेप्टर, रिसेप्टर ने रिसीव कर लिया सिग्नल, अब बॉडी उसको रिसीव करेगी, यानी जब कॉन्टैक्ट में आएगा ना स्टिमुलाई तब, ओके, इसीलिए स्टिमुलाई रिस्पॉन्स लिखा है। And then to act accordingly through muscles and glands. Muscles contraction relaxation करके मूवमेंट करेंगे एंड ग्लैंड्स जो है हार्मोन्स और दूसरे केमिकल्स को रिलीज करेंगे। दो टाइप के ग्लैंड होते हैं, एंडोक्राइन, एक्सोक्राइन। स्टिमुलस का मतलब मैंने आपको बताया है, change in environment which will bring about the reaction. Example touching a hot plate, right. And response मतलब उस जो स्टिमुलाई का या फिर जो चेंजेस है उसको अपने कैसे एक्ट कर रहे हैं उसके against, that is called response. जैसे गर्म प्लेट को अगर मैं हाथ लगाऊं तो अपना हाथ पीछे ले लूँगा, तो गर्म प्लेट जैसे हॉटनेस इज स्टिमुलाई एंड मैंने हाथ पीछे ले लिया, that is my response. Okay, now receptor को डिटेल में देखते हैं। रिसेप्टर मतलब बॉडी के ऊपर कोई भी एक स्पेसिफाइड या फिर कोई भी सेल के सरफेस के ऊपर एक स्पेसिफाइड स्पॉट जो सिग्नल को रिसीव करेगा और सिर्फ वही स्पॉट रिसीव करेगा, दूसरा कोई नहीं। That is specialized and very specific. So the specialized tips of some nerve cells that detect the information from the environment are called receptor. यहाँ पे हम लोग नर्व सेल्स के प्रोस्पेक्ट में देख रहे हैं। रिसेप्टर्स आर सेंस ऑर्गन्स, कौन से कौन से टाइप के होते हैं? Inner ear, photo receptor that is eyes, skin, olfactory receptor that is nose and gustatory receptor that is tongue. Okay, inner ear it is generally functional, इसका जो फंक्शन है वो है हियरिंग और balance of the body, body का पोस्चर और बैलेंस बनाए रखता है, राइट। उस इनर ईयर जो हियरिंग करता है। Eyes, visual stimulus, skin, pain, touch and heat, ठीक है, दर्द होना या फिर कोई हमको टच करता है तो फील होना, हीट का, ये सब स्किन है। नोज़ क्या करता है? स्मेल डिटेक्शन, स्मेल अच्छी है बुरी है नोज़ से पता चलता है। Gustatory receptor that is regarding taste detection, okay, taste buds होते हैं आपके टंग के ऊपर, राइट। तो रिसेप्टर ऐसे हेल्पफुल है। अगर आइज़ की बात करूँ तो अगर कोई बहुत ज़्यादा लाइट आता है तो अपना आँखें अपना बंद हो जाती है, that is also response. Neuron देखते हैं, neuron मतलब नर्व सेल है, right. It is the structural and functional unit of nervous system. इसी लाइन से आपको पता चलना चाहिए कि ये कितना इंपॉर्टेंट है neuron, ओके। पूरा nervous system जो है इसी के ऊपर बेसिस है। अब जो neuron है उसके तीन मेन पार्ट्स है, राइट। पहला है डेंड्राइट, दूसरा है cell body and axon combined, and third is synapse. Okay, dendrite का फंक्शन है it will acquire the information, information को रिसीव करने का काम करता है dendrite. This are long hair like structures, आगे डायग्राम में आपको दिखाऊंगा मैं। सेल बॉडी एंड एक्सॉन क्या करता है, वो जो डेंड्राइट ने जो इन्फॉर्मेशन लिया उसको एज एन इलेक्ट्रिक इम्पल्स के फॉर्म में नीचे पास करवाएगा एज अ पाथवे। साइनेप्स यानी गैप और जंक्शन जैसा होता है जहाँ पे electrical signal is converted into chemical message for onward transmission to next neuron by release of neurotransmitters. Neurotransmitter specialized chemical messenger के तरह होते हैं जो एक neuron से दूसरे neuron में इंफॉर्मेशन को पास करेंगे, ओके। इसीलिए उसको बोलते हैं न्यूरोट्रांसमीटर, ट्रांसमिट करने का काम करते हैं एक neuron से दूसरे neuron के बीच में, ओके। साइनेप्स मतलब the point of contact between the terminal branches of axon of one neuron with the dendrite of another neuron. Simple सी भाषा में बोलूँ, एक neuron का एक्सॉन और दूसरे neuron का डेंड्राइट, उसके बीच में जो जगह है उसको बोलते हैं साइनेप्स। कंडीशन यही है कि वो कंजिक्यूटिवली अरेंज्ड होने चाहिए, ओके। तो डायग्राम देखते हैं, बहुत simple सा डायग्राम आपके जो बुक में दिया है वही है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं देखना है अपने को, जितना बुक में दिया उतना ही। सो, सबसे पहला जो स्ट्रक्चर है that is nucleus centre, right. फिर जो ग्रीन कलर का पार्ट है that is cell body, right. These are dendrites, hair like structure जो इन्फॉर्मेशन को एक्वायर करते हैं अलग अलग सराउंडिंग से। Then ये जो ग्रीन कलर का पार्ट जो नीचे फ्लो हो रहा है ना, that is axon, right. यहीं से जो इलेक्ट्रिकल इम्पल्स पास हुए होता है। And this is nerve ending, नर्व एंडिंग को दूसरा भी एक नाम है साइनेप्टिक नोब, आप हायर स्टैंडर्ड्स में जाओगे तो पता चलेगा। अब ये जो एक्सॉन है और ये जो डेंड्राइट है, एक का एक्सॉन दूसरे का डेंड्राइट, उसके बीच की जो जगह है that is called synapse. Neuromuscular junction करके एक टर्म आएगा, ये वो जंक्शन है जहाँ पे electrical impulse is converted into chemical message, या फिर जैसे भी वो जो मैसेज है इलेक्ट्रिकल सिग्नल, वो एक neuron से दूसरे neuron में पास होता है, वो होता है न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे। यहाँ पे बहुत सारे केमिकल एलिमेंट्स रिलीज़ होते हैं, फॉर एग्जांपल कैल्शियम रिलीज़ होता है यहाँ पे, दूसरे न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज़ होते हैं जैसे एसिटाइल कोलाइन है, ऐसा बहुत सारे हैं। तो यहाँ पे ये ये वो स्पॉट है जहाँ पे मैसेज ट्रांसमिट होता है। ओके, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन, ये आपको याद रखना है, ठीक है। रिफ्लेक्स एक्शन, ये ऐसा एक्शन है जो हम बिना सोचे समझे बॉडी रिस्पॉन्स कर देती है वो, right. This is why it is also known as the quick, sudden and immediate response of the body to the certain stimuli that involve spinal cord. Spinal cord के थ्रू होता है, ब्रेन का इसमें कोई मेजर पार्ट नहीं है। ओके, स्पाइनल कॉर्ड सब करता है यहाँ पे। रिफ्लेक्स आर्क क्या है? अब आपने रिफ्लेक्स एक्शन तो देख लिया, लेकिन वो जो रिफ्लेक्स एक्शन का जो पाथवे है उसको बोलेंगे रिफ्लेक्स आर्क। simple सी बात है, जहाँ पे इम्पल्सेस पास होंगे उस पाथवे को बोलेंगे रिफ्लेक्स आर्क, ठीक है। अब ये जो है चेन है, कहाँ से स्टार्ट होता है? जहाँ से आपने कुछ फील किया यानी स्टिमुलस, और ख़त्म कहाँ पे होता है? आपने उसको रिस्पॉन्स कैसे दिया या फिर रिएक्ट कैसे किया। ओके, स्टिमुलस का एग्जांपल लेते हैं हीट के फॉर्म में। अब स्टिमुलस यानी चेंज आया तो अपना बॉडी जो है उसको रिसेप्ट करेगा, लाइक रिसेप्टर ऑर्गन से। सेंसरी नर्व जो है उसको सेंस करेंगे जो रिसेप्टर ऑर्गन के ऊपर होते हैं, वो पास होगा स्पाइनल कॉर्ड। क्यों? क्योंकि रिफ्लेक्स एक्शन होता है स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू, राइट। स्पाइनल कॉर्ड के बाद वहाँ पे निकलेगा जब एक्शन, जब अपने को रिएक्शन या फिर रिस्पॉन्स देना है तो जाएगा मोटर नर्व से। These are the acting और we can say functional nerves जो फंक्शन करेंगे, वो मोटर नर्व्स उसको कैरी करेंगे इफेक्टर ऑर्गन में। इफेक्टर ऑर्गन मान लेते हैं हम मसल है, और फिर वो मसल करेगा response, that is withdrawal of hand. गर्मी फील हुआ, अपने ने हाथ पीछे ले लिया, उसके बीच में जो होना है वो ये होगा कि सेंसरी नर्व उसको सेंस करेगा, स्पाइनल कॉर्ड को भेजेगा, स्पाइनल कॉर्ड मोटर नर्व उसको मैसेज भेजेगा कि अपना हाथ पीछे ले लो, ले लिया, एज simple एज that. अब रिस्पॉन्स भी होते हैं तीन टाइप के, एक होता है वॉलेंटरी, एक इनवॉलेंटरी, दूसरा रिफ्लेक्स। ओके, वॉलेंटरी जो है it is control by fore brain, that is example talking and writing. आपका मन करे तो करो, नहीं तो मत करो, उसको बोलते हैं वॉलेंटरी, ठीक है। आपको अगर लिखना है तो ही लिखोगे, नहीं मन करेगा आप नहीं लिखोगे, वो आपके कंट्रोल में है, राइट। ये कंट्रोल होता है फोर ब्रेन से। Involuntary, these are control by mid brain and hind brain, दोनों मिलके इनवॉलेंटरी कंट्रोल करते हैं। Examples are heart beat, vomiting, regulation of heart beat वगैरह, ठीक है। एग्जाम्पल, चलो एक डाइजेशन का भी एग्जाम्पल ले लेते हैं। अगर डाइजेशन है, खाना खाना मेरे कंट्रोल में है, मतलब मैं खाऊंगा नहीं खाऊंगा वो मेरे कंट्रोल में है, लेकिन अंदर जाके उसका डाइजेशन कैसा होना वो मेरे कंट्रोल में नहीं है। So that is called involuntary action. और वो कौन देखता है? Mid brain and hind brain. समझ में आ रहा है? जैसे regulation of heart beat, heart beat रोक दूँ ये मेरे कंट्रोल में नहीं है, राइट।
Reflex action controlled by spinal cord, जैसा कि हमने पहले भी देखा, withdrawal of hand and touching by hot object, ये सब एग्जाम्पल है उसके। ह्यूमन nervous system तीन टाइप में डिवाइडेड है, central nervous system, peripheral nervous system and autonomic nervous system, C N S, P N S, A N S, right. अब सी एन एस के दो पार्ट होते हैं, brain and spinal cord. Brain further divided into three major parts, fore brain, mid brain, hind brain, जिसमें फोर ब्रेन सबसे बड़ा होता है। ओके, पी एन एस देखते हैं, cranial nerves and spinal nerves. This is very interesting. Cranial nerves जो है वो अराइज होता है ब्रेन से एंड स्पाइनल नर्व्स जो है वो अराइज होता है स्पाइनल कॉर्ड से। अब क्रेनियल नर्व्स के थर्टी वन पेयर होते हैं एंड स्पाइनल नर्व्स के सॉरी क्रेनियल नर्व्स के ट्वेल्व पेयर्स होते हैं एंड स्पाइनल नर्व्स के थर्टी वन पेयर्स होते हैं, पेयर में अरेंज होते हैं। ओके, क्रेनियल के ट्वेल्व एंड स्पाइनल के thirty one. A N S sympathetic and parasympathetic nervous system. Sympathetic parasympathetic की स्पेशलिटी ये है, ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिटली काम करते हैं बट ऑल्सो साइमल्टेनियसली, यानी एक ही टाइम पे दोनों एक दूसरे को ऑपोजिटली एक्शन करेंगे। जैसे अगर एक कोई चीज़ बढ़ाएगा तो दूसरा उसको कम करेगा, ऐसे, ठीक है। ह्यूमन ब्रेन, इसका मैं डायग्राम भी आपको बताऊंगा, पहले देख लेते हैं उसका फंक्शन क्या क्या है। ह्यूमन ब्रेन तीन पार्ट में डिवाइडेड है, fore brain, mid brain, hind brain, जिसमें सबसे बड़ा है फोर ब्रेन और most complex and specialised part of the brain भी ये कॉन्स्टिट्यूट करता है, जिसका नाम है सेरिब्रम। ओके, सेरिब्रम सबसे बड़ा, सबसे कॉम्प्लेक्स और स्पेशलाइज्ड पार्ट है ब्रेन का। क्यों? क्योंकि उसके इतने सारे फंक्शंस हैं। अब फंक्शंस देखेंगे एक एक। Thinking part of the brain, आप जो भी सोचते हो, जो भी इमेजिन करते हो, सारा का सारा सेरिब्रम की वजह से। ओके, तो आपकी जो कॉन्शियसनेस है that is dependent upon cerebrum, समझ रहे हो, right. Control the voluntary actions, जो एक्शंस आपके कंट्रोल में है, यानी जो आप कर सकते हो, वो भी सेरिब्रम के through. It stores information, memory, right, memory मतलब जो भी याददाश्त है that is due to cerebrum. Centre associated with hunger, भूख लग रही है ये भी कैसे पता चलता है, due to the function of fore brain, right. It receives sensory impulses from various body parts and integrates it. ना कि वो सारे बॉडी पार्ट्स से सेंसेस को रिसीव करता है, बट सबको इंटीग्रेट करके एक फॉर्म में बनाए रखता है ताकि उसके ऊपर एक्शन लेना easy हो जाए। Okay, so these were the functions. <clears throat> देखते हैं मिड ब्रेन। मिड ब्रेन के दो कंस्टिट्यूएंट्स है, hypothalamus and pituitary gland. Hypothalamus का फंक्शन है केमिकल coordination रखना, पिट्यूटरी ग्लैंड तो मास्टर ग्लैंड है, वो क्या सिक्रेट करेगा तो hormones. Hormones are very necessary, right, they are the chemical messengers, आप बोल सकते हो उनको। हिंड ब्रेन देखेंगे, हिंड ब्रेन जो सबसे नीचे वाला पार्ट होता है उसके तीन पार्ट है, सेरिबेलम, मेड्यूला एंड पॉन्स। इसको आप छोटा दिमाग भी बोलते हो, राइट। सेरेबेलम का फंक्शन देखेंगे, it controls the posture and balance, यानी बॉडी जैसे आप खड़े हो तो आपका जो पॉस्चर और जो बॉडी का बैलेंस है वो कौन कंट्रोल करता है तो सेरेबेलम, राइट, सबकॉन्शियस माइंड वगैरह। Then it controls the precision of voluntary actions. अब वॉलेंटरी एक्शंस हो रहे हैं बट कितने प्रिसाइसली आप कर रहे हो ना, कितना प्रिसाइज मतलब you know एक्यूरेसी, प्रिसिशन, उस टाइप में वो देखता है cerebellum. Okay, medulla it controls the involuntary actions. जैसे कि हमने पहले भी देखा कि मिड ब्रेन हिंड ब्रेन दोनों इनवॉलेंटरी एक्शन करते हैं, तो हिंड ब्रेन का जो मेड्यूला वाला पार्ट है that will control the involuntary action like blood pressure, salivation, vomiting. अब देखो, समझ लो सलाइवेशन का एग्जांपल ले रहा हूँ मैं। अब सामने मैं आपके एकदम टेस्टी सा खाना रख दूँ तो आपके मुंह में पानी आ ही जाएगा, वो तो आप कंट्रोल कर नहीं सकते, राइट। उसको बोलते हैं सलाइवेशन। तो ये हो गया इनवॉलेंटरी एक्शन, ठीक है, जो मेड्यूला कैरी आउट करेगा। या फिर वॉमिटिंग हो रही है तो वॉमिट आप कुछ सेकंड के लिए अपने गले के अंदर दबा के रख सकते हो, उसके बाद उसको बाहर आना ही आना। ब्लड प्रेशर, अगर आपको समझ लो आ, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज कर लिया तो ब्लड प्रेशर अपने आप बढ़ना ही बढ़ना है, उसमें आपको कंट्रोल नहीं कर सकते उसको, ठीक है। पॉन्स क्या करता है, involuntary regulation action and regulation of respiration. Regulation of respiration मतलब खाना अंदर गया, ब्रेक डाउन हुआ, एनर्जी निकली, ये समझ लो डाइजेशन, मेटाबॉलिज्म, असिमिलेशन, ये सब आपके कंट्रोल में नहीं है। This is why it is known as involuntary action, right. आप सिर्फ खाना खा सकते हो, डाइजेशन कैसा होगा that is not under your control. Human brain diagram, आगे वाला पार्ट जो है फोर ब्रेन, जो बिगेस्ट पार्ट है ब्रेन का, okay, it forms the biggest part. This is mid brain and जो नीचे वाला पार्ट है that is hind brain. Okay, so let's see in detail. पहला सेरिब्रम जो थिंकिंग करता है, इमेजिनेशन करता है, okay, that is the function of cerebrum. फिर ये जो क्रेनियल है या फिर स्कल है, जो कैल्शियम का बना होता है, बोन है एक्चुअली, जो आपको प्रोटेक्शन देगा कोई भी शॉक से, right. This is mid brain. Mid brain का क्या कॉन्स्टिट्यूएंट है, तो hypothalamus and pituitary gland. Hypothalamus जो है वो केमिकल coordination करता है एंड पिट्यूटरी ग्लैंड जो है that is master gland of the body, जो हार्मोन्स को सिक्रीट करता है, ग्रोथ हार्मोन्स, बहुत अलग अलग टाइप के हार्मोन्स है। This is spinal cord and ये है सेरेबेलम, छोटा दिमाग, right. Pons, medulla, pons, medulla और सेरेबेलम तीनों मिला के मिला के बनते हैं hind brain. Okay, so I hope ये simple सा डायग्राम आपको क्लियर हो गया होगा, राइट। तो चलो आगे देखते हैं कि अब प्रोटेक्शन कैसे करेंगे। अब ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड तो आपने देख लिया, अब उनका प्रोटेक्शन भी इंपॉर्टेंट है because they are very delicate organs, very soft organs. तो ब्रेन के पास क्या, it is protected by a fluid filled balloon which acts as a shock absorber and enclosed in cranium. Cranium जो है ब्रेन बॉक्स बोलते हैं, यानी जो आपको आउटर मोस्ट लेयर है। फ्लूइड क्या है, तो वो है cerebro spinal fluid, C S F. ये आपको बचाता है मैकेनिकल शॉक से। ये वो लिक्विड वाला पार्ट है जो ब्रेन के अंदर होता है, मोस्टली वाटर का बना होता है। ओके, तो अगर आपके ब्रेन में कोई भी इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल शॉक लगता है ना, तो वो पूरा ट्राई करता है कि उसको रेजिस्ट करे, राइट। तो रेजिस्ट करेगा तो आपको मैकेनिकल शॉक से बचा लेगा। Spinal cord it is enclosed in vertebral column. Vertebral column यानी जो आपकी रीढ़ की हड्डी बोलते हो ना, वर्टिब्रेट्स, राइट, जो वर्टिब्रेट्स के पास जो पीछे होता है वर्टिब्रल कॉलम, उसके अंदर स्पाइनल कॉर्ड बिल्कुल सेफ है। ओके, सो ये हो गया protection mechanism brain and spinal cord दोनों का। अब देखते हैं coordination between nervous and muscular tissue, right. तो coordination इंपॉर्टेंट है नर्वस और मस्कुलर टिश्यू के बीच में। तो सबसे पहले क्या होगा, इन्फॉर्मेशन गैदर होगा नर्वस टिश्यू से, सेंसरी नर्व्स को गैदर करेगा, सेंट्रल nervous system के पास भेजेगा, यानी ब्रेन के पास भेजेगा, वहाँ पे इन्फॉर्मेशन प्रोसेस हुआ, फिर डिसीजन बनाया जाएगा कि इसके साथ करना क्या है, फिर वो मैसेज जो है मोटर, मोटर नर्व्स के थ्रू मसल्स को पास करेंगे। देन फ्रॉम मसल्स, अब देखो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर लिया सेंसरी नर्व ने, अब उसको पास करेगा motor nerve, right. From pass to muscles then it will change in shape and arrangement of proteins will be changes, जो पूरा कॉन्फ़िगरेशन है वो चेंज हो जाएगा। Then contraction of muscle cells will takes place, muscle will get shorten and hence the action takes place. अब इसका simple सा एग्जाम मैं समझाता हूँ। मान लो क्रिकेट है, ठीक है, बॉलर बॉल डाल रहा है। अब सेंसरी नर्व किसका एक्ट करेगा, बैट्समैन का। उसने आँखों से देख लिया, लाइक विजुअल रिसेप्टर, उसने बॉल को देख लिया, अब उसके ब्रेन में जाएगा, ओके, बॉल का टप्पा कहाँ गिर रहा है उसने देखा, अब वो शॉट मारेगा। तो जैसे वो अपना क्रिकेटिंग शॉट खेलेगा तो वो डिसीजन मेड कौन, कौन करेगा, ब्रेन। उसने डिसीजन ले लिया, मैसेज पास हो गया, उसके मसल कॉन्ट्रैक्शन होंगे, अगर बैट को लगा तो रन आएँगे, वरना out. That's simple, right. So I hope आपको ये वीडियो में सब कुछ समझ आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए then please do like our video, subscribe our channel, share it as much as you can, okay. And, uh, इस चैप्टर के मैं दूसरे वीडियोस भी डालने वाला हूँ soon, right. Uh, control and coordination के डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक कर लेना आप। सो, मिलते हैं अगले वीडियो में।